नमस्कार मित्रों, आज हम आपके लिए कुछ इजी टिप्स लेकर आए हैं, जिन्हें यदि आप घर में अपनाते हैं तो घर में सुख समृद्धि बढ़ती है। घर बनाते समय कई बार घर में कुछ वास्तु दोष भी आ जाते हैं। इन कारणों से कई बार जीवन में कई प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है या फिर कोई काम बनते बनते रुक जाता है या बिगड़ जाता है। इन सब चीज़ों के पीछे कुछ कारण छिपे होते हैं। यदि ये छोटे-छोटे से बातों को हम ध्यान रखें, अपने घर में इन चीज़ों को अपनाएं, तो हम आसानी से अपने घर के वास्तु दोष भी दूर कर सकते हैं और अपने जीवन में आने वाली कई तरह की परेशानियों से बच सकते हैं, घर में सुख समृद्धि ला सकते हैं। तो आज हम आपके लिए छः ऐसे ही टिप्स लेकर आए हैं। तो सबसे पहला टिप है मित्रों, घर में लगी हुई दीवार पर, हम सभी घर पर घड़ी लगाते हैं, तो घड़ी कभी भी हमारी ख़राब नहीं होनी चाहिए और घर में दीवार पर लगी हुई घड़ी कभी भी बंद नहीं होनी चाहिए। बंद घड़ी लगाना बहुत ही अशुभ होता है और वास्तु दोष का कारण बनता है। यदि घड़ी आपकी ख़राब है तो आप उसे ठीक करा लीजिए, सेल ख़त्म है तो डाल लीजिए या फिर नई घड़ी लगाएं, लेकिन रुकी हुई घड़ी कभी भी घर में नहीं लगानी चाहिए। इससे तरक्की के रास्ते बंद हो जाते हैं और घर में अमंगल की संभावना रहती है और भाग्य में रुकावटें आने लग जाती हैं। भाग्य एक स्थान पर ही अटक कर रह जाता है। दूसरा टिप मित्रों, हमारे घर में बहुत सारे नल होते हैं, वाटर टैप्स होती हैं, तो कई बार नल खराब हो जाते हैं और उसमें से एक-एक बूंद करके पानी नीचे गिरता रहता है। यह भी बहुत ही अशुभ चीज़ है, पानी का बहना। इससे पानी के बहने के साथ-साथ ही जीवन में आ रहा धन भी बह जाता है। इसीलिए कभी भी घर में नल टपकता हुआ ना रखें। यदि नल खराब हो गया है तो आप उसे जल्दी ही ठीक करा लीजिए। टपकता हुआ नल भी बहते हुए धन की तरह ही काम करता है। इससे आपके जीवन में आ रही धन संपदा पानी के साथ ही बह जाती है। तीसरा टिप मित्रों, घर में हमारे काफ़ी सारी कांच की चीज़ें होती हैं। कई बार कांच टूट जाता है तो टूटे हुए कांच की वस्तु को घर में बिल्कुल भी ना रखें, या तो उसे घर से बाहर फेंक दें या बदलवा लें। टूटा हुआ कांच रखने से जीवन में बहुत सारी परेशानियाँ आती हैं। मनुष्य का मन टूटा टूटा सा रहता है, किसी भी चीज़ में नहीं लगता, कोई भी काम सही से नहीं हो पाता। यह भी बहुत बड़ा वास्तु दोष है, इसे भी घर से दूर कर दीजिए। कोई भी घर में आपके टूटा हुआ कांच है तो उसे जल्दी ही हटा दीजिए। टूटा हुआ कांच का सामान रखना बहुत ही अशुभ माना जाता है और वास्तु दोष का कारण बनता है। चौथा मित्रों, घर में हमारे बहुत सारा बेकार का सामान हम इकट्ठा करके रखते हैं और उसे प्रयोग में नहीं लाते, इधर-उधर ऐसे ही रखा रहता है, तो आप अनावश्यक सामान भी घर से हटा दीजिए। अनावश्यक सामान को घर पर रखना भी वास्तु दोष का कारण बनता है और कई तरह की परेशानियां लाता है। जीवन में नेगेटिव ऊर्जा आती है और पॉजिटिविटी का जैसे एकदम से ख़त्म ही हो जाती है। तो घर में जो चीज़ें आप प्रयोग में नहीं ला रहे हैं उन चीज़ों को हटाना बहुत ही ज़रूरी है। पांचवा टिप मित्रों, घर में कई बार कबूतर घोंसला बना लेता है, तो कबूतर के घोंसले को घर में ना बनाने दें। यह भी वास्तु दोष का कारण बनता है। इससे भी सुख समृद्धि का हमारा लॉस होता है, धन संपदा रुक जाती है, घर में तरक्की के जो रास्ते खुलते हैं वो बंद होने शुरू हो जाते हैं। तो कबूतर का घोंसला घर में ना बनने दें। नेक्स्ट टिप है मित्रों, हम तुलसी जी की पूजा करते हैं, घर में तुलसी का पौधा लगाते हैं। तुलसी जी का पौधा घर में लगाना बहुत अच्छा है, लेकिन यदि तुलसी जी का पौधा किसी कारणवश सूख गया है, जल के कारण या धूप में भी कई बार तुलसी जी का पौधा सूख जाता है, गर्मी में या सर्दी में, तो आपको सूखी हुई तुलसी का पौधा घर में रखना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। इससे भी घर में नकारात्मक ऊर्जा आती है और सुख समृद्धि के रास्ते बंद हो जाते हैं और वास्तु दोष का कारण बनता है। कोई भी पौधा यदि आपके गार्डन में या प्लांट सूख गए हैं तो उन्हें हटाकर नए प्लांट लगा लीजिए। सूखा हुआ पौधा कभी भी घर में नहीं रखना चाहिए मित्रों। तो आज हमने आपके साथ छः टिप्स शेयर किए हैं मित्रों, ये बहुत ही इजी हैं। आप इन छोटी-छोटी सी टिप्स को अपनाकर घर में सुख समृद्धि, धन संपदा ला सकते हैं। अगर आपको भी हमारे आज के ये छोटे-मोटे टिप्स अच्छे लगे हैं तो हमारे चैनल को इसी तरह की और जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें वीडियो को, कमेंट भी ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।